नमस्कार दोस्तों, बाबा रामदेव ने कोरोना वायरस के लिए कोरोनिल टेबलेट का जो है लॉन्च किया है। उन्होंने दावा किया है कि इस दवा के सेवन करने से रोगी पाँच से चौदह दिनों में ठीक हो सकता है। इस दवा को तैयार पतंजलि रिसर्च इंस्टीट्यूट और national institute of medical science Jaipur, ये दोनों ने मिलकर तैयार किया है। इसका उत्पादन जो है हरिद्वार की दिव्य फार्मेसी और पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड कर रहे हैं। बाबा रामदेव ने बताया कि 280 रोगियों पर इसका जो है परीक्षण किया गया, जिसमें से सभी रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। किसी भी रोगी को किसी प्रकार का परेशानी जो है नहीं हुई। तीन दिन में ही उनहत्तर फीसदी मरीज ठीक हो गए और सात दिन में हंड्रेड फीसदी मरीज ठीक हो चुके। इस दवा की जो है क्लिनिकल केस स्टडी की गई है। उनका दावा है कि कोरोनिल जो है पूरी तरह से वैज्ञानिक दावों पर खरी उतरेगी। इसका जो है क्लिनिकल ट्रायल इंदौर और जयपुर में किया गया। बालकृष्ण ने इसको लॉन्च करते हुए बताया कि कोरोनिल में जो है गिलोय, अश्वगंधा, तुलसी, स्वासरी रस और अणु तेल का मिश्रण है। उन्होंने यह भी बताया कि इस दवा को हर रोज़ दिन में दो बार सुबह और शाम को लिया जा सकता है। यह दवा काम जो है कुछ इस प्रकार से करता है। अश्वगंधा जो है वह कोरोना वायरस के रिसेप्टर वाइंडिंग डोमेन को शरीर में एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम से नहीं मिलने देता है। इस तरह कोरोना वायरस मानव शरीर की कोशिकाओं में नहीं घुस पाता है। वहीं जो है गिलोय कोरोना संक्रमण को रोकने का काम करता है। तुलसी जो है वो कोविड नाइन्टीन के आरएनए पर हमला कर उसे बढ़ने से रोकती है। और इस टेबलेट के साथ स्वासरी बटी भी मिलेगी, क्योंकि स्वासरी बटी जो है वह बलगम को ख़त्म कर फेफड़ों में जो है सूजन को कम करता है और यह स्वासरी जो है वह बलगम को गाढ़े होने से भी रोकता है। तो ये है कोरोनिल टेबलेट का राज। कोरोनिल ने जो है हंड्रेड परसेंट मरीज को ठीक किया है और यह पूर्णतः आयुर्वेद से बना हुआ टेबलेट है। धन्यवाद।